सबी भाई लोगों को नमस्ते जी, हमारी मास नैचुरल टीवी की तरफ से, इस विडियो में हम अक्टोबर मन्त का जीरो दा प्रॉफिट लॉस रिपोर्ट देखेंगे तो हम यहां पे फ़र्स्ट जीरो दा कंसोल पेज में लॉगिन होके नावगेट होके यहां पे आना चाहिए तो यहां पे इतना सारे टैप्स लिखाई देंगे तो इसमें हम रिपोर्ट के ओपर क्लिक करके पि-एइन डेल प्रॉफिट ऐड लॉस के ओपर क्लिक करना है उसके बाद यह पे जाएगा यहां पर हम लोग हमारा सेगमेंट चूस करना चाहिए यहां पे मेरा सेगमेंट है फूचरीट करीफिशे दोंगा उसके बाद हम लोग धेट रिंज सेट करना चाहिए कुण सा देट से लेकर कहा कुण सा डेट तक 활cks przy यहां पे October मत का मेरे को देखना है तो इसलिए हम यहां पे आने के बाद actually मैं normally expiry to expiry देखता हूँ as मेरा previous वीडियो में भी उसी तरह से मैंने दिखाया तो इस वीडियो में भी तो मैं यहां पे September का expiry था 24th of September में तो उसलिए मैं उसका next thing that is 25th of September से लेकर start कर दोंगा और तू के tab में October का है जो 29th जो है यह वाला है October का expiry तो यह वाला select करोना है so 25 to 29 यह हुआ September to October that is October मन्त का total एक मन्त का profit तो यह select करने के बाद हम लोग व्यू के ओपर click करेंगे तो यह process होके जो यहां पे दिखाई दे रहा है यह वाला मेरा total लिस मन्त का profit और यहां पे देखिए तो यह total realized profit है 51,000 और इस में यारॉंड 1,300 चार्जेस जो ब्रोकरेज यह सारे ब्रोकरेज, Central GST, ACBA turnover यह सभी चार्जेस मिला के 1,300 हो आए और other credits and debits ने 20 रुपेस हो मैनस हो आए तो यह चार्जेस और other credits and debits यह दोनु माइनस करना चाहिए over realized profit में तो मेरा net realized profit आएगा 49.69 that is almost 50,000 मतलब almost to 50,000 यह तो unrealized profit है मैंने delivery लिया है मतलब यह next day का delivery है next month में लिया है November का तो it will be calculated in the next month तो final net realized profit and loss जो दिखाई दे रहा है यह जो है completely charge free है मतलब यह दोनु चार्जेस और credit and debit माइनस होने के बद यह वाला आए गा so that is almost half century 50,000 यह जहाँ पे देख रहे है यह below trades मेंने लिया था इस मन्त पे maximum bank nifty और nifty में ही trade गया था और यहां पे देखिए सभी trades जितना भी trades मेंने किया है सब कुछ profit में यहां रहा है इस मत में भाई लोग अगर आप लोगों को यह media अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिएगा subscribe किएगा और share करना मत बूरिएगा